हेलो हेलो, नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Greatपाठशाला में। मित्रों, Greatपाठशाला चैनल की ओर से मैं आप लोगों के लिए Rrb group D के एग्जाम के लिए एक्सपेक्टेड सीरीज चला रहा हूँ, जिसमें क्या है, साइंस के जो संभावित प्रश्न आप लोगों से एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उनको लाने का मैंने प्रयास किया है। एक बात मैं आप लोगों से और कहना चाहता हूँ कि अभी आरआरबी के फर्स्ट फेज़ के जो एग्ज़ाम चल रहे हैं, तो इसमें बच्चों का जब रिव्यू लिया गया तो वो बता रहे हैं कि आपके फिजिक्स से जो क्वेश्चन है वो ज़्यादा बन रहे हैं। तो आप लोगों का अगर फर्स्ट फेज़ में एग्ज़ाम है तो आप लोग फिजिक्स पर अपनी कमांड अच्छी करके जाइए, तभी आप लोग क्या है एग्ज़ाम में अपना अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो मित्रों, Greatपाठशाला चैनल आप लोग देख ही रहे होंगे, आप लोग Greatपाठशाला चैनल पर पढ़ रहे हैं। तो हम लोग बिना देरी हुए करते हुए आज का सेशन हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। तो जिसमें आपके सामने पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर लिखा हुआ है कि नए पदार्थ का निर्माण होता है। आपके लिए बताना है कि जो नया पदार्थ है इसका निर्माण किससे होगा। ऑप्शन ए में कह रहा है एसीटोन के बाष्पन से नए पदार्थ का निर्माण होगा, या फिर कोयले का दहन करने पर नए पदार्थ का निर्माण होगा, या फिर मक्खन को पिघलाने पर नए पदार्थ का निर्माण होगा, या फिर कपूर के ऊर्ध्वपातन से नए पदार्थ का निर्माण होता है। तो आप लोगों के लिए ध्यान रखना है कि अगर आप लोग क्या है कपूर का ऊर्ध्वपातन करेंगे तो इससे कोई नया पदार्थ नहीं बनेगा। कपूर क्या है ठोस अवस्था में वो गैस में बदल जाएगा, तो इसका मतलब अवस्था में तो परिवर्तन हो गया लेकिन कोई नया पदार्थ नहीं बन रहा है। मक्खन के लिए आप पिघलाएँगे तो फिर कोई नया पदार्थ नहीं बनेगा, केमिकली कोई नया पदार्थ नहीं बनेगा, फिजिकल स्टेट चाहे उसकी बेशक क्यों ना चेंज हो जाए। ऐसे अगर आप लोग एसीटोन का अगर वाष्पन कर रहे हैं, एसीटोन मतलब C S three C O C S three, तब भी हमें कोई नया पदार्थ नहीं मिलेगा। लेकिन अगर हम लोग क्या है कोयले का दहन कर दें, तो कोयले का अगर हम लोग दहन करेंगे, दहन का मतलब है इसके लिए हम लोग जला रहे हैं, तो कोयले के लिए अगर आप लोग ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ठीक है जलाएँगे तो आपके लिए क्या है कार्बन मोनोऑक्साइड गैस प्राप्त हो जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे लिए कोई नया पदार्थ मिल गया, तो हमारे जो प्रश्न का सही उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो नए पदार्थ का निर्माण इनमें से किससे हो रहा है, कोयले को दहन करने पर। आगे बढ़ रहे हैं हम लोग प्रश्न नंबर मित्रों दो की ओर। तो प्रश्न नंबर दो आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कांच का सबसे महत्वपूर्ण घटक है। इनमें से आपके लिए बताना है कांच का सबसे महत्वपूर्ण घटक कौन सा है। ऑप्शन नंबर ए में कह रहा है क्वार्ट्ज है, या फिर ऑप्शन बी में कह रहा है माइका, या ऑप्शन नंबर सी में कह रहा है सिलिका, या ऑप्शन नंबर डी कह रहा है कि इनमें से कोई नहीं। तो आपके लिए बताना है कांच का सबसे महत्वपूर्ण घटक कौन सा होगा। तो आपके लिए ध्यान रखना है कांच का जो सबसे महत्वपूर्ण घटक होता है वो हमारा कौन सा होता है, सिलिका। इसका मतलब दूसरे प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ रहे हैं मित्रों हम लोग प्रश्न नंबर तीन की ओर। प्रश्न नंबर तीन आपसे कह रहा है कि बताइए निम्नलिखित में से सबसे अधिक कठोर और सबसे अधिक तन्य पदार्थ कौन सा है। कहने का मतलब ये है कि आपसे क्वेश्चन में ये कहना चाह रहा है कि आप बताइए इनमें से ऐसा कौन सा पदार्थ होगा जो सबसे ज़्यादा क्या हो, कठोर हो, सबसे ज़्यादा क्या हो, कठोर हो, लेकिन कठोर के साथ में वो तन्य भी हो। तन्य का मतलब है जिसके लिए खींचा जा सकता है, ठीक है। हीरे के लिए कठोर तो होता है लेकिन आप लोग नहीं खींच सकते हैं, ऐसे कार्बोरेंडम के साथ में है। इसी प्रकार से क्या है, टंगस्टन धातु के साथ में। टंगस्टन जो धातु है इसका गलनांक उच्च होता है, लेकिन अगर हम लोग नाइक्रोम धातु की बात करें, अगर हम लोग क्या है नाइक्रोम धातु की बात करें तो इसका संगठन किस प्रकार से होता है, निकल लगभग में 80 परसेंट, बाकी का जो शेष होगा वो क्रोमियम की मात्रा होगी लगभग में 20 परसेंट। तो अगर मैं इसकी बात आप लोगों से करूँ नाइक्रोम नाइक्रोम और क्रोमियम की, तो ये कैसा होता है, इसका जो प्रयोग है, ठीक है, मिश्र धातु का, वो हीटर के तार बनाने में किया जाता है। हीटर का जो तार होता है, वायर जो है, उसका प्रयोग, ठीक है, हीटर का जो तार है, ठीक है, उसमें किसका प्रयोग किया जाता है, नाइक्रोम और क्रोमियम की मिश्र धातु का प्रयोग किया जाता है। तो ये हमारा होता कैसा है, एक तो ये क्या है, तन्य है, तन्य का मतलब है इसके लिए खींचा जा सकता है और साथ में ये बहुत ज़्यादा हार्ड होता है। तो हमसे यही तो कह रहा है कि हार्ड भी है और साथ में क्या है, तन्य भी है। तो उत्तर क्या हो जाएगा, नाइक्रोम। निकिल और क्रोमियम के धातुओं से मिलकर ये बना होता है। आगे आपसे कह रहा है कि जब सिल्वर ब्रोमाइड को सूर्य की रोशनी में रखा जाता है, आपके पास में सिल्वर ब्रोमाइड है, आप उसके लिए सूर्य की रोशनी में रख रहे हैं, तो आपके लिए बताना है कि जो चेंजेस है वो क्या होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए में कह रहा है सल्फाइड बन रहा है, सिल्वर ब्रोमाइड हमारे पास में है, तो अगर टूटेगा सूर्य के प्रकाश में तो या तो सिल्वर बनेगा या फिर ब्रोमाइड बनेगा, सिल्वर या फिर ब्रोमाइड मतलब ब्रोमीन बनेगा। तो सल्फाइड तो इसमें है नहीं, इसका मतलब सल्फाइड नहीं बनेगा। ऑप्शन बी में कह रहा है कि आयोडीन गैस बनती है, आयोडीन भी बिल्कुल है ही नहीं इसमें, क्लोरीन भी नहीं है, लेकिन हमारे पास में क्या है, ब्रोमीन, इसका मतलब सही उत्तर क्या हो जाएगा, ब्रोमीन। तो सिल्वर ब्रोमाइड को अगर हम लोग सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में गर्म करेंगे तो हमारे लिए क्या मिलेगी, ब्रोमीन गैस प्रदान होगी। तो ऑप्शन नंबर डी हमारे प्रश्न का एकदम सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ रहे हैं प्रश्न नंबर पाँच की ओर। प्रश्न नंबर पाँच आपसे कह रहा है कि कॉन्स्टेंटन धातुओं को मिश्रित करके बनाया जाता है। हमारे पास में क्या है, कॉन्स्टेंटन एक मिश्र धातु है, तो मिश्र धातु का मतलब क्या है, इसमें दो या दो से अधिक धातुएँ क्या है, मिश्र हुई होंगी। तो आपके लिए बताना है कि इसमें कौन सी धातुएँ मेल्ट की गई हैं। तो आपके लिए ध्यान रखना है कि जो कॉन्स्टेंटन मिश्र धातु है इसके लिए यूरेका के नाम से भी जानते हैं। ये जो कॉन्स्टेंटन मिश्र धातु है इसके लिए हम लोग यूरेका के नाम से भी जानते हैं। और इसके अगर हम लोग संगठन की बात करें तो लगभग में कॉपर का पचपन परसेंट और साथ में निकल का जब 45 परसेंट भाग आपस में मिलाया जाता है तब निर्माण किसका हो जाता है, कॉन्स्टेंटन मिश्र धातु का हो जाता है। और इसका उपयोग कहाँ पे होता है, वायर बनाने में होता है। तो आप लोग देख रहे होंगे कॉपर और निकल का जो ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर कौन सा है, ए। इसका मतलब पांचवें प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। चलिए मित्रों आगे बढ़ रहे हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए प्रश्न नंबर छः की अगर हम लोग बात करें तो प्रश्न नंबर छः आपसे कह रहा है कि वेल्डिंग के लिए एथाइन और किस गैस के मिश्रण का प्रयोग किया जाता है। आप लोगों ने देखा होगा सड़कों पर गैस वेल्डिंग का लोग प्रयोग करते हैं, ठीक है, गैस वेल्डिंग करते हैं पाइप के माध्यम से, तो उसमें किस गैस का प्रयोग किया जाता है, एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। एसिटिलीन का मतलब क्या हो गया, एथाइन। एथाइन का मतलब क्या हो गया, ठीक है, C H two, sorry C two, C two H two, ठीक है, सी टू एच टू। इसके लिए हम किसके साथ में जलाते हैं, ऑक्सीजन के साथ में, ठीक है, तो क्या होता है हमारा वेल्डिंग की क्रिया होती है। तो एसिटिलीन के लिए वायु के साथ में अगर हम क्या करते हैं, प्रयोग में लेते हैं, तब हमारा क्या होता है, वेल्डिंग बन जाती है। तो ऑक्सीजन आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर बी में दिखाई दे रही है। तो आपसे सीधे सीधे यही कहेगा कि वेल्डिंग में कौन सी गैस का प्रयोग करते हैं, तो वेल्डिंग करने के लिए एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। आईयूपीएसी अगर हम इसकी नाम की बात करें तो दो कार्बन की चयन के लिए एथ बोला जाता है, तो ये एथ हो गया। बाकी कार्बन और जो हाइड्रोजन है ये असंतृप्त के अंतर्गत आ रहे हैं और एल्काइन श्रेणी के हैं, तो हमने लास्ट में जोड़ दिया आइन, तब ये हो जाएगा हमारा एथाइन। तो एसिटिलीन का प्रयोग कहाँ पे किया जाता है, गैस वेल्डिंग में किया जाता है, लेकिन किसके साथ में मिक्स करने पर, ऑक्सीजन के साथ में मिश्र करने पर। आगे बढ़ रहे हैं प्रश्न नंबर सात की ओर। प्रश्न नंबर सात आपसे कह रहा है कि जो एलपीजी है हमारे पास में क्या है, एलपीजी मतलब लिक्विड पेट्रोलियम गैस। उन्होंने फुल फॉर्म भी इसकी दे दी है, तरलीकृत पेट्रोलियम गैस, ठीक है। इसका मुख्य आधार घटक क्या होगा, एलपीजी का मुख्य आधार घटक क्या होगा। ऑप्शन नंबर ए में कह रहा है मीथेन होगा, ऑप्शन बी में कह रहा है प्रोपेन होगा, एथेन होगा या फिर ब्यूटेन होगा। तो आप लोग के लिए पता होगा कि अगर हम लोग एलपीजी की बात करें तो एलपीजी का जो संगठन होता है उसमें एक तो ब्यूटेन मिलता है और ब्यूटेन के साथ में प्रोपेन मिलता है। लेकिन अगर हम लोग मेजरिटी की बात करें तो मेजरिटी में हमें क्या मिलेगा, ब्यूटेन मिलेगा। ब्यूटेन की मात्रा इसमें ज़्यादा होती है। तो हमसे यही पूछ रहा है कि इसका मुख्य संगठन कौन सा है। प्रोपेन तो है लेकिन सर्वाधिक मात्रा में इसमें क्या है, ब्यूटेन। इसका मतलब ऑप्शन नंबर हमारा डी एकदम सही जवाब हो जाएगा। तो एलपीजी की अगर बात कर ले तो इसका जो मुख्य संगठन पदार्थ है वो क्या हो जाएगा, ब्यूटेन।
चलिए आगे बढ़ रहे हैं प्रश्न नंबर आठ की ओर। प्रश्न आठ आपसे कह रहा है कि शनि के छल्ले किसके बने होते हैं? शनि ग्रह आप लोगों के लिए पता होगा, जैसे पृथ्वी एक ग्रह वैसे शनि भी एक क्या है, ग्रह है, ठीक है। तो आपसे कह रहा है कि जो शनि के छल्ले हैं, शनि ग्रह पे क्या है, रिंग के रूप में वलय पाए जाते हैं, जिनके लिए हम लोग छल्ला बोल रहे हैं। तो आपके लिए बताना है वो किसके बने होंगे। ऑप्शन नंबर ए में कह रहा है गैसों और बादल के बने होते हैं, बर्फ और चट्टानों के बने होते हैं, वायु और तूफान के बने होते हैं, या फिर उपग्रह के बने होते हैं। तो आप लोग के लिए ध्यान रखना है कि शनि ग्रह पर जो छल्ले होते हैं वो बर्फ और चट्टानों के बने होते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी हमारे प्रश्न का एकदम सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ रहे हैं प्रश्न नंबर नौ की ओर। प्रश्न नंबर नौ आपसे कह रहा है कि दृढ़ता गुणांक का मात्रक क्या होता है? दृढ़ता गुणांक का मात्रक क्या होता है? दृढ़ता गुणांक का मात्रक आप लोग के लिए बताना है। तो सबसे पहले अगर आप लोग के लिए मात्रक निकालना है तो सूत्र पता होना चाहिए। दृढ़ता गुणांक के लिए हम लोग ईटा से लिखते हैं। दृढ़ता गुणांक की अगर हम लोग बात करें तो इसके लिए ईटा से लिखा जाता है। और इसके अगर हम लोग सूत्र की बात करें तो इसका सूत्र क्या होता है? अपरूपक प्रतिबल। हमारे पास में क्या है? अपरूपक प्रतिबल है और साथ में अपरूपण विकृति है। अपरूपण विकृति है तो अपरूपक प्रतिबल और अपरूपण विकृति का जो अनुपात होता है, इसी के लिए हम लोग क्या बोलते हैं? दृढ़ता गुणांक बोलते हैं। और इसके लिए नोट किससे किया जाता है? ईटा के द्वारा इसके लिए प्रदर्शित किया जाता है। अब मैं अगर आप लोग से बात करूँ कि प्रतिबल का मात्रक क्या होता है तो आप लोग के लिए ध्यान रखना है कि प्रतिबल कोई सा भी हो उसका मात्रक क्या होता है? न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है। न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है, क्योंकि प्रतिबल का सूत्र होता है बल बटे क्षेत्रफल, एफ अपॉन ए। तो बल का मात्रक क्या हो जाएगा? न्यूटन, और एरिया का मात्रक क्या हो जाएगा? मीटर स्क्वायर। विकृति की अगर मैं बात करूँ तो विकृति का कोई मात्रक नहीं होता है, इसका मतलब इसका जो मात्रक है वो क्या आएगा? न्यूटन प्रति metre square. Option number B नौवें प्रश्न का एकदम बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ रहे हैं प्रश्न नंबर दस की ओर। प्रश्न नंबर दस आपसे कह रहा है कि दस किलोग्राम द्रव्यमान वाली एक वस्तु दो मीटर प्रति सेकंड के वेग से गतिमान है, तो उसमें आपके लिए बताना है संवेग का मान कितना होगा। बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन आप लोगों के लिए दे दिया है। कह रहा है कि आपके पास में एक वस्तु है जिसका द्रव्यमान कितना है? दस किलोग्राम। द्रव्यमान के लिए आप सभी लोगों के लिए पता होगा मास मतलब एम से लिखते हैं, और अगर वी की बात करें तो वस्तु का वेग कितना दे रखा है?
दो मीटर प्रति सेकंड दे रखा है। तो आपसे कह रहा है कि वस्तु में निहित संवेग का मान कितना होगा। संवेग के लिए हम लोग पी से लिखते हैं, मोमेंटम का हमें मान निकालना है। आप लोगों के लिए पता होगा पी बराबर क्या होता है, एम इंटू बी। द्रव्यमान और वेग का जो गुणनफल है इसी के लिए हम लोग क्या बोलते हैं, संवेग। तो दस दूनी कितना आ गया, बीस। इसका मतलब उत्तर हमारा क्या आ जाएगा, द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम, वेग का मात्रक मीटर प्रति सेकेंड। तो आप लोग देख रहे होंगे बीस किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी हमारे प्रश्न का एकदम सही जवाब हो जाता है। चलिए आगे बढ़ रहे हैं हम लोग प्रश्न नंबर ग्यारह की ओर। प्रश्न नंबर ग्यारह आपसे कह रहा है कि आठ किलोग्राम द्रव्यमान वाली एक किसी बंदूक से, हमारे पास में एक बंदूक है जिसका द्रव्यमान कितना है, आठ किलोग्राम है। उससे हम लोग क्या कर रहे हैं, दस ग्राम द्रव्यमान की एक गोली के लिए चालीस मीटर प्रति सेकंड के वेग से छोड़ रहे हैं। चालीस मीटर प्रति सेकंड के वेग से छोड़ रहे हैं। तो आपके लिए बताना है बंदूक के पीछे हटने का वेग क्या होगा। तो अगर मित्रों मैं आप लोगों से बात करूं तो हमारे पास में दो चीज़ें दे रखी हैं। चीज़ें क्या हैं, एक तो बंदूक दे रखा है क्वेश्चन में, एक तो आपसे कह रहा है कि हमारे पास में बंदूक है और दूसरी बार में कह रहा है कि हमारे पास में क्या है, गोली है। ठीक है, बंदूक और गोली, बंदूक और गोली, गन और बुलेट, हम दोनों की अगर बात करें तो बंदूक के लिए जो द्रव्यमान है एम वन वो दे रखा है आठ किलोग्राम। साथ में हमें निकालना है कि बंदूक का जो वेग है वो कितना होगा, मतलब बी वन का मान हमें निकालना है। लेकिन जबकि कह रहा है गोली का द्रव्यमान कितना है, दस ग्राम है, तो इसके लिए हम लोग किलोग्राम में बदलने के लिए हज़ार से क्या कर देंगे, डिवाइड करेंगे, तो ये आ जाएगा एक बटे सौ ग्राम। साथ में जो वेग है गोली का वो हमें दे रखा है कितना, चालीस मीटर प्रति सेकेंड। ठीक है, गोली का जो वेग है वो चालीस मीटर प्रति सेकेंड दे रखा है। तो अब आप लोगों के लिए ध्यान रखना है, आप लोगों ने पढ़ा होगा संवेग संरक्षण का नियम। ठीक है, टकराने से पहले संवेग और टकराने के बाद का जो संवेग है वो कैसा रहता है, संरक्षित रहता है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास में जो बंदूक का संवेग है, ठीक है, हमारे पास में क्या है, बंदूक का जो संवेग है वो किसके बराबर होगा, गोली के संवेग के बराबर होगा। ठीक है, गोली के संवेग के बराबर हो जाएगा। बंदूक का जो संवेग है वो गोली के संवेग के बराबर होगा। संवेग का आप लोगों के लिए सूत्र पता है क्या होता है, m गुणा b। बंदूक के लिए एम वन बी वन कह दिया और गोली के लिए एम टू बी टू कह दिया। एम वन का मान आप लोगों के लिए पता है आठ, बी वन का मान हमें निकालना है, एम टू का मान आप लोगों के लिए पता है एक बट्टे सौ है और बी टू का मान हमें कितना दे रखा है, चालीस दे रखा है। एक जीरो से एक जीरो ये कैंसिल हो गया, चार से इसके लिए काटा तो दो बार जाएगा। ठीक है, तो बी वन की अगर हम लोग बात करें तो ये दस दो किस में चला जाएगा बटे में, तो ये दो धाम कितना हो जाएगा बीस। अब बीस के लिए हमें क्या करना है, एक से मतलब डिवाइड करना है, एक के लिए बीस से डिवाइड करना है। तो अगर आप लोग एक के लिए बीस से डिवाइड करेंगे तो जो उत्तर है वो कितनी बार जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो फाइव बार जाएगा। इसका मतलब बी वन का जो मान है, मतलब बंदूक का जो वेग है, बंदूक कितने वेग से पीछे के लिए हटेगी, तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव मीटर प्रति सेकंड के वेग से क्या हट जाएगी पीछे, तो ऑप्शन नंबर डी हमारे प्रश्न का एकदम सही जवाब हो गया। चलिए प्रश्न नंबर हम लोग बारह की बात कर रहे हैं कि हमारे पास में कोई वस्तु है जो अवतल दर्पण के सामने रखी है। कोई एक वस्तु है जो कि अवतल दर्पण के सामने रखी है, जिसकी फोकस दूरी आप लोगों के लिए दे रखी है दस सेंटीमीटर। वस्तु की जो दूरी है वो कितनी है, फोकस दूरी दस सेंटीमीटर दे रखी है। उसका हमें क्या करना है, वस्तु के आकार का चार गुना प्रतिबिंब बनाना है। वस्तु के आकार का चार गुना प्रतिबिंब बनाना है। क्वेश्चन की आप लोगों ने लैंग्वेज पढ़ ली, आप लोगों के लिए समझ में आ गया कि जो दर्पण है वो हमारे पास में क्या है, अवतल दर्पण। तो जो भी डिजिट दे रखी है उनके लिए हम लोग पहले नोट डाउन कर ले रहे हैं। तो डिजिट में आपसे कह रहा है कि अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी है वो 10 सेंटीमीटर है। आप लोग के लिए ध्यान रखना है कि अगर अवतल दर्पण हो तो फोकस दूरी के लिए हम लोग किसमें लेते हैं, माइनस चिन्ह के साथ में लेते हैं। साथ में आपसे कह रहा है कि जो चार गुना है या दस गुना है, ये आवर्धन होता है, ठीक है। तो अगर हम लोग आवर्धन की बात करें तो आवर्धन आपके लिए कह रहा है चार गुना। और आप लोगों के लिए ध्यान रखना है कि अगर दर्पण होगा तो दर्पण में जो अगर हम आवर्धन लेते हैं वो कैसे चिन्ह के साथ में लेते हैं, ऋणात्मक चिन्ह के साथ में लेते हैं। आपसे कहते हैं प्रतिबिंब दस गुना बनना है, बीस गुना बनना है, बारह गुना बनना है, अठारह गुना बनना है, तो आप इसका मतलब ये समझ जाइए कि आप लोगों के लिए वो सीधे सीधे आवर्धन दे रहा है। क्या दे रहा है, आवर्धन दे रखा है। और आवर्धन का मतलब क्या होता है, प्रतिबिंब की दूरी और वस्तु की जो दूरी होती है इनका अनुपात क्या कहलाता है, आवर्धन कहलाता है। तो आवर्धन के लिए हम लोग निकालते कैसे हैं, प्रतिबिंब की दूरी और वस्तु की दूरी का जो अनुपात है वही कहलाता है आवर्धन। तो माइनस से माइनस क्या हो गया, कैंसिल। तो v का मान कितना आ जाएगा, फोर यू. V का मान कितना आ गया, फोर यू. तो हमसे कह रहा है कि हमें क्या करना है, हमें निकालना है कि वस्तु की दूरी निकालनी है, मतलब u का मान हमें क्या करना है, फाइंड आउट करना है। क्वेश्चन में हमसे कह रहा है कि एक वस्तु की उस अवतल दर्पण से दूरी ज्ञात करें। वस्तु तक की जो दूरी है उसके लिए हम लोग किससे लिखते हैं, यू से लिखते हैं। तो आप लोग के लिए एफ का मान है, आपके पास में वी का मान है, यू का मान है। तो आप लोग के लिए पता होगा दर्पण के लिए यू वी एफ में संबंध क्या होता है। तो u comma v comma f में, ठीक है, रिलेशन, वो भी किसके लिए, दर्पण के लिए आप लोगों के लिए पता है क्या होता है, वन अपॉन एफ बराबर one upon v plus one upon u. अगर यही लेंस होता तो बीच में चिन्ह कौन सा ले लेते, प्लस की जगह माइनस। वन अपॉन एफ का मान कितना दे रखा है दस, वन अपॉन वी का मान कितना दे रखा है four u plus one upon u ऐसा का एस आई, तो माइनस का वन अपॉन टेन ऐसा का एस आई, इनका हम लोगों ने ले लिया एल सी एम, तो इसका एल सी एम कितना आ जाएगा फोर यू. आप लोग देख पा रहे होंगे फोर यू के लिए अगर हम लोग फोर यू से कट करेंगे तो ये कितने टाइम्स आएगा, एक टाइम्स आएगा प्लस यू के लिए अगर हम लोग फोर यू से डिवाइड करेंगे तो यू से you cancel हुआ कितने बार गया, फोर बार। तो यहाँ से हम लोग चेक करेंगे माइनस का वन अपॉन टेन बराबर फाइव अपॉन फोर यू. ठीक है, अब हमें क्या करना है, आगे हम लोग चेक कर रहे हैं तो इसकी मल्टीप्लाई करनी है, तो ये हो जाएगा फोर यू बराबर माइनस का पचास, फोर यू बराबर कितना हो जाएगा माइनस का पचास हो जाएगा। तो इसके लिए अगर हम लोग जब सॉल्व करेंगे तो यू का जो मान है वो कितना आ जाएगा, माइनस का बारह पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे जो प्रश्न का सही उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, साढ़े बारह सेंटीमीटर। तो बारहवें जो प्रश्न का सही उत्तर है वो हो जाएगा साढ़े बारह सेंटीमीटर। ऑप्शन नंबर डी एकदम सही जवाब है। आगे बढ़ रहे हैं हम लोग प्रश्न नंबर तेरह की ओर। चलिए प्रश्न नंबर हम लोग अगर तेरह की बात करें तो प्रश्न नंबर तेरह में आपसे कह रहा है कि चार किलोग्राम द्रव्यमान की एक कोई वस्तु है, चार किलोग्राम द्रव्यमान की कोई एक वस्तु है जिसके लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, क्षैतिज दिशा में, क्षैतिज दिशा में चलिए मित्रों कुछ समस्या थी जिसके लिए हम लोगों ने दूर कर लिया है। तो मैं आप लोगों से कह रहा हूँ कि चार किलोग्राम द्रव्यमान की एक क्या है, वस्तु है। हमारे पास में चार किलोग्राम द्रव्यमान की क्या है, कोई एक वस्तु है जो क्षैतिज दिशा में पाँच मीटर प्रति सेकंड के वेग के साथ में क्या है, आगे बढ़ रही है। पाँच मीटर प्रति सेकंड के वेग के साथ में क्या है, आगे बढ़ रही है। तो आपके लिए बताना है कि इसकी गति के लिए हमें 10 मीटर प्रति सेकंड तक बढ़ाना है। इसकी गति के लिए क्या है, हमें 10 मीटर प्रति सेकंड तक बढ़ाना है। तो आपसे कह रहा है कि हमें कितना कार्य करना होगा, हमारे लिए कितना कार्य करना होगा। तो आप लोगों के पास में जो भी डिजिट है तो उनके लिए आप लोग पहले नोट कर दीजिए, फिर आप लोगों के लिए समझ में आ जाएगा कि हमें क्वेश्चन में करना क्या है या फिर करना क्या नहीं है। तो हम लोगों के पास में जो भी डिजिट दे रखी है उनके लिए हम लोग नोट कर ले रहे हैं एक बार। आपसे कह रहा है कि जो वस्तु का द्रव्यमान है, द्रव्यमान के लिए एम से लिखते हैं, तो एम का मान कितना दे रखा है आप लोग के लिए, चार किलोग्राम दे रखा है। आगे आपसे कह रहा है कि वस्तु क्षैतिज दिशा में पाँच मीटर प्रति सेकंड के वेग के साथ में आगे बढ़ रही है। इसका मतलब पहला वाला वेग जो वस्तु का है वो कितना है हमारे पास में, पाँच मीटर प्रति सेकंड। आगे हम बढ़ रहे हैं तो आपसे कह रहा है कि वस्तु की गति हमें कितनी करनी है, दस करनी है। इसका मतलब वेग हमने बढ़ाया तो we to हमने कितना कर दिया, दस मीटर प्रति सेकंड कर दिया। तो आपके लिए बताना है कि इस दौरान हमें कितना कार्य करना पड़ेगा। इसका मतलब वर्क का मान हमें क्या करना है, निकालना है। डब्ल्यू का मान हमें क्या करना है, निकालना है। आप लोगों ने एक थ्योरम पढ़ी होगी जिसके लिए हम लोग बोलते हैं कार्य ऊर्जा प्रमेय। उसमें बताया गया है कि गतिज ऊर्जा में जो वृद्धि होती है वो किए गए कार्य के बराबर होती है। ठीक है, तो अगर हम लोग क्या है कार्य ऊर्जा प्रमेय की बात करें, वर्क एनर्जी, कार्य ऊर्जा प्रमेय की अगर हम लोग बात करें तो कार्य ऊर्जा प्रमेय, वर्क एनर्जी हमें थ्योरम बताती है कि जो किया गया कार्य होता है वो गतिज ऊर्जा में वृद्धि के बराबर होती है। ठीक है, कार्य बराबर किसके हो जाएगा, गतिज ऊर्जा में वृद्धि के। तो डब्ल्यू एस का एस आई, गतिज ऊर्जा का मतलब क्या होता है, half M V square, delta लगा हुआ है, इसका मतलब हाफ एम वी स्क्वायर हमारे पास में दो, एक तो बाद वाला वेग होगा, इसमें से घटा देना है क्या, हाफ एम बी वन का स्क्वायर, एक बटे दो। इसके लिए हम लोगों ने सॉल्व करा, एम का मान दोनों जगह चार ही है, बी टू का मतलब हो जाएगा दस का स्क्वायर सौ माइनस एक बटे दो, एम का मान कितना हो गया, एम का मान हमारा हो गया फोर, बी वन का मान कितना हो गया पाँच का स्क्वायर कितना हो जाएगा पच्चीस। ठीक है, इसके लिए हम लोग सॉल्व करेंगे, दो सौ इसके लिए काट दिया, दो बार गया तो ये हो गया दो सौ, इसके लिए काट दिया दो बार गया पच्चीस दूनी पचास, तो आप लोग देख पा रहे होंगे दो सौ में से जब पचास आएगा तो आएगा एक सौ पचास, और कार्य का मात्रक क्या होता है जूल, तो हमसे यही तो कह रहा है कि कार्य का मान कितना होगा, तो कार्य का मान कितना आया एक सौ पचास जूल। आप लोग के लिए बस एक बात ये ध्यान रखनी है कि कार्य ऊर्जा प्रमेय हमें बताती है कि किया गया जो कार्य है, ठीक है, किया गया जो कार्य है वो गतिज ऊर्जा में क्या होता है, वृद्धि के बराबर होता है। तो कार्य के लिए हमने गतिज ऊर्जा में वृद्धि के बराबर रख दिए। गतिज ऊर्जा में वृद्धि होने का मतलब है कि बाद वाली गतिज ऊर्जा में से पहली वाली गतिज ऊर्जा हमें घटा देनी है। आगे बढ़ रहे हैं प्रश्न नंबर मित्रों चौदह की ओर। तो प्रश्न नंबर चौदह आपसे कह रहा है कि रेल की पटरियों को, रेल की पटरियों को बिछाते समय उनके मध्य में खाली स्थान छोड़ा जाता है। तो आप लोगों ने देखा होगा कि जो ट्रेन की पटरियां होती हैं इनके लिए अगर बिछाया जाता है तो बीच में क्या है, गैप छोड़ दिया जाता है। तो वो गैप्स क्यों छोड़ा जाता है, क्योंकि आप लोग के लिए पता है कि गर्मियों में लोहे का क्या होता है, प्रसार होता है। तो अगर जगह नहीं छोड़ेंगे तो पटरियां एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाएंगी, जिससे उनके चटकने की संभावना, टूटने की संभावना बढ़ जाएगी। ठीक है, तो इसीलिए क्या है, रेल की पटरियों को बिछाते समय उनके बीच में खाली स्थान छोड़ दिया जाता है। तो आप लोग देख पा रहे होंगे ऐसा ऑप्शन हमें कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी आप लोग देख पा रहे होंगे, क्योंकि धातु गर्म करने पर क्या है, फैलती है, और जब ठंडा करते हैं तो वो सिकुड़ती है। और सर्दियों में क्या होगा, सर्दियों में ऐसा होगा कि जब टेम्परेचर क्या है कम होता है तो धातु क्या है सिकुड़ जाएगी, तो इसीलिए क्या है इनके बीच में गैप के लिए छोड़ा जाता है। आगे बढ़ रहे हैं हम लोग प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर। प्रश्न नंबर आपसे पंद्रह कह रहा है कि किसी माध्यम का तापमान बढ़ाया जाता है तो माध्यम में प्रकाश के वेग पर क्या प्रभाव पड़ता है। आप लोग के लिए पता है कि प्रकाश का वेग जो है उसका मान फिक्स है और वो कितना होता है, तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकेंड। आप चाहे टेम्परेचर हजार कर दें चाहे दो हजार कर दें, प्रकाश के वेग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। इसका मतलब ये हमेशा कैसा रहेगा, कांस्टेंट, मतलब अपरिवर्तित रहेगा। ये ध्वनि का वेग नहीं है जो चेंज हो जाए, ये प्रकाश का वेग है, यह चेंज नहीं होता है। आगे बढ़ रहे हैं हम लोग प्रश्न नंबर सोलह की ओर।
प्रश्न नंबर सोलह आपसे कह रहा है कि हानिकारक परावैगनी किरणों से रक्षा करने वाली भूमि के चारों ओर मौजूद ओजोन परत के क्षय का कारण कौन सी गैस है? कहने का मतलब यह है कि हमारी जो पृथ्वी की सुरक्षा कवच है, हम किसके लिए बोलते हैं? ओजोन गैस के लिए बोलते हैं, मतलब ओजोन परत के लिए बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि यहाँ पर ओजोन गैस की मात्रा पाई जाती है, साथ में ये जो सूर्य की अल्ट्रावायलेट रेज आ रही हैं इनको ये क्या कर देती है, रोक लेती है। तो आपसे कह रहा है इसके लिए क्षय कौन पहुंचा रहा है? तो इसके लिए सबसे ज्यादा जो क्षय है वो क्लोरोफ्लोरोकार्बन के द्वारा दर्शाया जाता है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी एकदम सही जवाब हो जाएगा। तो ओजोन परत के लिए कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया या फिर क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो गया, इससे क्या है, अत्यधिक खतरा रहता है। आगे बढ़ रहे हैं मित्रों प्रश्न नंबर सत्रह की ओर। प्रश्न नंबर सत्रह आपसे कह रहा है कि फफूंद या कवक के अध्ययन को क्या कहा जाता है? फफूंद या कवक के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो वैसे आप लोग के लिए पता होगा कि कवक का जो अध्ययन है उसके लिए हम लोग माइकोलॉजी बोलते हैं, लेकिन इसका हिंदी में ऑलरेडी नाम दे दिया है कवक विज्ञान। इसका मतलब यही ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ रहे हैं प्रश्न नंबर अठारह की ओर। प्रश्न नंबर अठारह आपसे कह रहा है किसने सर्वप्रथम पेसमेकर का आविष्कार किया था? पेसमेकर का मतलब क्या होता है कि हमारे जो हार्ट है, ठीक है, हृदय है, वहां पर क्या है तो साइनो ऑरिकुलर नोड पाया जाता है, जो क्या करता है, हृदय की धड़कन को मेंटेन करता है। तो अगर ये काम करना बंद कर दे तो हृदय की धड़कन रुक जाती है। तो हम लोग क्या करते हैं, उसके स्थान पर एक आर्टिफिशियल पेसमेकर लगा देते हैं, जो हृदय के हृदय की जो धड़कन है उसके लिए लगातार जारी करता रहता है। तो आपसे यही कह रहा है कि पेसमेकर का आविष्कार किसके द्वारा किया गया है? तो पेसमेकर का जो आविष्कार है वो जॉन होप्स के द्वारा किया गया है। इसका मतलब अठारहवें का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ रहे हैं प्रश्न नंबर उन्नीस की ओर। प्रश्न नंबर उन्नीस आपसे कह रहा है कि अल्जाइमर जो रोग है उसका संबंध मनुष्य के किस अंग के साथ में होता है। अगर मित्रों हम लोग अगर बात करें तो आज के समय में क्या है कि हम लोगों की ज़िंदगी इतनी व्यस्त हो चुकी है कि सभी लोगों के साथ में ये समस्या रहती है कि कभी एग्जाम हॉल में जाते हैं तो हमें आता हुआ अगर कोई प्रश्न है हम उसके लिए भूल जाते हैं। लेकिन अगर आप लोगों से मैं बात करूं तो सबसे ज़्यादा अगर जो भूलने की समस्या है वो किस समय आती है, जब हम लोग वृद्धावस्था में पहुंच जाते हैं, जब साठ वर्ष की आयु व्यक्ति पार कर लेता है तो उस समय जो व्यक्ति में भूलने की जो पॉसिबिलिटी है वो ज़्यादा हो जाती है। तो अल्जाइमर का मतलब यही होता है चीज़ों के लिए भूलना, और भूलने का मस्तिष्क जो संबंध है वो आप लोग समझ ही रहे होंगे किससे होगा, मस्तिष्क से होगा। तो अल्जाइमर का मतलब होता है भूलना, तो भूलना का जो कार्य है वो किससे हो जाएगा, मस्तिष्क से। ठीक है, ब्रेन अगर काम नहीं कर रहा है ढंग से तो हम लोग चीज़ों के लिए क्या करेंगे, भूल जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर ए एकदम सही जवाब होगा। आगे बढ़ रहे हैं हम लोग प्रश्न नंबर बीस से आपसे कह रहा है कि किस हार्मोन को मादा हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है? किस हार्मोन्स को मादा हार्मोन्स के नाम से भी जाना जाता है? मादा हार्मोन्स का मतलब है कि स्त्रियों में ये हार्मोन्स पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए में आप लोगों के लिए दिखाई दे रहा होगा टेस्टोस्टेरोन, ठीक है, ये कहाँ से पाया जाता है? टेस्टिस से पाया जाता है, ठीक है, ये मनुष्य में पाया जाता है टेस्टिस से, इसका मतलब ये तो हमारा नहीं होगा, पुरुषों में पाया जाता है। लेकिन अगर हम लोग एस्ट्रोजेन और प्रोजेस्ट्रोन की बात करें, ठीक है, एस्ट्रोजेन हो गया या फिर प्रोजेस्ट्रॉन हो गया, ये दो हार्मोन एक ऐसे हार्मोन हैं जो किसमें पाए जाते हैं? स्त्रियों में पाए जाते हैं। इसका मतलब यही हमारा क्या हो जाएगा? मादा हार्मोन्स का उदाहरण हो जाएगा। तो एस्ट्रोजन हो गया या फिर प्रोजेस्ट्रॉन हो गया, ये किसके उदाहरण है? मादा हार्मोन्स के उदाहरण है। जबकि अगर हम लोग टेस्टोस्टेरोन की बात करें तो ये हमारा कैसा होता है? ये हमारा पुरुष हार्मोन्स होता है। आगे बढ़ रहे हैं प्रश्न नंबर 21 की ओर। प्रश्न नंबर 21 आपसे कह रहा है कि गाय के दूध में उपस्थित प्रोटीन कौन सी होती है? आप लोग के लिए पता होगा कि जो गाय का दूध है उसमें जो प्रोटीन पाई जाती है उसके लिए हम लोग क्या बोलते हैं? कैसीन प्रोटीन बोलते हैं। इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी इक्कीसवें प्रश्न का एकदम सही जवाब हो जाएगा। गाय के दूध में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? कैसीन नामक प्रोटीन पाई जाती है। आगे बढ़ रहे हैं हम लोग प्रश्न नंबर 22 की ओर। प्रश्न नंबर 22 आपसे कह रहा है कि शैवाल मानव जाति के लिए उपयोगी क्यों है? शैवाल जो है वो मानव जाति के लिए उपयोगी क्यों है? तो आप लोगों के लिए पता होगा कि जो शैवाल है वो नीले हरे रंग के शैवाल होते हैं। तो मुख्यतः अगर हम लोग हरे रंग के शैवाल की बात करें तो शैवाल हरे रंग के हैं, इसका मतलब क्या है? हरा रंग होने के कारण ये प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया करेंगे। प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया करने का मतलब है ये CO2 लेंगे और ऑक्सीजन क्या करेंगे? देते रहेंगे। तो ऑक्सीजन देने का मतलब क्या है? ऑक्सीजन देने का मतलब है कि ये ऑक्सीजन देने में सहायक है। तो हमसे यही तो कह रहा है शैवाल क्यों उपयोगी है? तो शैवाल क्या करते हैं? ऑक्सीजन के निर्माण में सहायक होते हैं, इसीलिए मानव जाति के लिए उपयोगी होते हैं। क्योंकि हमें क्या है, दैनिक क्रिया करने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, तो ऑक्सीजन हमें कहाँ से मिलती है? हरे पेड़ पौधों से प्राप्त होती है प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया के द्वारा। तो शैवाल क्या करने में सहायक होते हैं? ऑक्सीजन प्रोवाइड कराने में सहायक होते हैं। आगे बढ़ रहे हैं हम लोग प्रश्न नंबर तेईस की ओर। प्रश्न नंबर तेईस आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक उत्पादक पारिस्थितिकी तंत्र है? कहने का मतलब है, उत्पादक का मतलब होता है प्रोड्यूसर, ठीक है, जहां पर क्या है प्रोड्यूसर की संख्या ज्यादा होती है, वही आपसे कह रहा है कि आपके लिए बताना है कि सर्वाधिक उत्पादक पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा होगा। ऑप्शन नंबर ए में कह रहा है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन या फिर टुंड्रा वन, सवाना घास के मैदान या मरुस्थल। मरुस्थल की अगर हम लोग बात करें तो वहां पे वनस्पतियां ना के बराबर पाई जाती हैं, इसका मतलब वो तो उत्पादक नहीं होंगे सर्वाधिक मात्रा में।
अगर हम लोग उष्णकटिबंधीय वर्षा वन की बात करें, ठीक है, तो इनमें जो वर्षा है वो लगभग में 200 सेंटीमीटर होती है, मतलब सर्वाधिक वर्षा वन वाले सर्वाधिक वर्षा वन वाले ये क्षेत्र हैं। इनमें क्या होता है, ये भूमध्य रेखा के आसपास पाए जाते हैं और इनमें क्या है, अधिक वर्षा होने के कारण जो वनस्पतियां हैं वो भी सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती हैं। सर्वाधिक मात्रा में जो वनस्पतियां हैं वो कहाँ पाई जाती हैं, इन्हीं उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में पाई जाती है। इनके लिए हम लोग सदाबहार वन भी बोलते हैं। तो जहाँ वनस्पतियों की संख्या ज़्यादा, विविध प्रकार के वैरायटी मतलब विविधता जहाँ ज़्यादा, इसका मतलब क्या है, वो उत्पादक को क्या करेंगे, ज़्यादा प्रदर्शित करेंगे। इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए तेईसवें प्रश्न का एकदम सही जवाब हो जाएगा। आगे आपसे बढ़ रहा है प्रश्न नंबर चौबीस कह रहा है कि आपके लिए बताना है कि इकोसिस्टम में ऊर्जा का जो सही क्रम है वो किस प्रकार से होगा। इको जो सिस्टम है उसमें ऊर्जा का जो क्रम है वो किस प्रकार से होगा। तो अगर मैं आप लोगों से बात करूं ऊर्जा के संबंध में, ठीक है, इकोसिस्टम मतलब पर्यावरण में, ठीक है, परितंत्र में जो ऊर्जा का नियम है वो लिंडमैन के द्वारा दिया गया था। उन्होंने बताया था कि अगर क्या है हमारे पास में कोई पदार्थ है तो सूर्य से उसके पास में अगर क्या है सौ एनर्जी मात्रा आ रही है, मतलब सौ किलो जूल की मात्रा आ रही है, तो वो क्या करेगा, नब्बे अपने पास में यूज ले लेगा, बाकी दस किसी दूसरे के लिए दे देगा। तो आप लोग के लिए ध्यान रखना है कि अगर हम लोग बात करें इकोसिस्टम की तो सबसे पहले हमारे पास में क्या है, प्रोड्यूसर। प्रोड्यूसर का मतलब हो गया उत्पादक। उत्पादक के बाद में क्या है, उत्पादक के बाद में अब हमारे अगले जो आते हैं वो आते हैं कंज्यूमर, ठीक है, अगले क्या है, कंज्यूमर हैं, और कंज्यूमर के बाद में क्या आते हैं, डिकम्पोजर। डिकम्पोजर का मतलब हो गया अपघटक। डिकम्पोजर का मतलब क्या हो गया, अपघटक। तो सूर्य का प्रकाश किसके पास में आ रहा है, हरे पेड़ पौधों के पास में। इसका मतलब सबसे ज्यादा एनर्जी किसके पास में हो गई, उत्पादक के पास में। इसके लिए कौन खा रहा है, इसके लिए खा रहा है कंज्यूमर। इसका मतलब हुआ दूसरे नंबर की जो एनर्जी है वो किसके पास में है, कंज्यूमर के पास में। अब ये एनर्जी के लिए लेंगे और किसके लिए दे देंगे, डिकम्पोजर के लिए। इसका मतलब सबसे लास्ट में जो एनर्जी है वो किसके लिए मिल रही है, डिकम्पोजर के लिए। इसका मतलब सबसे कम एनर्जी किसकी होगी, उपभो जो हमारे अपघटक है उसकी एनर्जी कम होगी। तो आप लोग देख रहे होंगे उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी एकदम चौबीस में का सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ रहे हैं प्रश्न नंबर पच्चीस की ओर। प्रश्न नंबर पच्चीस आपसे कह रहा है कि पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक घटकों में कौन सा उत्पादक घटक है। उत्पादक का मतलब है कि जिनके लिए उपभोक्ता खाते हैं, तो गाय तो खाएंगे नहीं, गाय क्या है, एक उपभोक्ता है, ठीक है। मोर भी क्या है, एक उपभोक्ता है, बाघ भी क्या है, उपभोक्ता के रूप में कार्य करेगा। लेकिन आप लोग देख पा रहे होंगे हरे पेड़ पौधे क्या हैं, इनके लिए जानवर या फिर मनुष्य के द्वारा खाया जाता है। इसका मतलब यही क्या हो गए, हमारे उपभोक्ता, सॉरी उत्पादक हो गए, प्रोड्यूसर हो गए। वैसे भी आप लोग इस क्वेश्चन के लिए नॉर्मली कर सकते हैं ऑप्शन। आप लोग अगर एनालॉजी सादृश्यता का नियम लगाएंगे तो आप लोग इसमें डिफरेंट की पहचान कर पा रहे होंगे कि इन सभी में क्या है, हरे पेड़ पौधे डिफरेंट आ रहे हैं। इसका मतलब यही हमारे क्या हो गए, जैविक घटकों में उत्पादक का उदाहरण हो गया। तो मित्रों आज की जो कक्षा है 25 Expected question की, वो हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं पुनः कल के लिए, तब तक के लिए धन्यवाद मित्रों।